एक सिखर पर प्रेश्टल के सिखर पर 1.6 मीटर उची मूर्ती लगी है भूमी के एक बिंदू से मूर्ती के सिखर का उन्नैयम कौन 60 डिगरी है और उसी बिंदू से प्रेश्टल के सिखर का उन्नैयम कौन 45 डिगरी है तो प्रेश्टल के उचाए ग्याद करना था तो जैसा कि पहले हम बता देते हैं कि ये एक बेस है और इस पे क्या है प्रेश्टल लगी हुई है और प्रेश्टल के उपर एक मुर्ती लगी हुई है 1.6 मीटर का ठेक है तो 1.6 मीटर यहाँ पे हम मुर्ती की हाइट है यहां से ले करके यहां तक प्रेश्टल यह रहा उसके उपर मुर्ती यह रहा भूमी के एक बिंदू से मुर्ती के सिखर का, माल लेजी कि ये बिंदू भूमी से है और मुर्ती के सिखर तो आपका ये है, मुर्ती के सिखर का 69 डिगरी का है, मतलब ये 60 डिगरी का है, और उसके बाद, और उसी बिंदू से पैडस्टल के सिखर का 69 डिगरी का है, 45 डिगरी तो हम यह find करते हैं इसका naming करते हैं यह A है यह B है यह C है एंड यह D है मैं क्या करता हूँ कि अलग-अलग figure समझाता हूँ तो बच्छे समझ मैं आए आपको तो जैसा कि पहला figure बनेगा कुछ ऐसा यह B यह C और एंड यह C और यह D यह कितने एक एंगल बनाता है B, D, C B, D, C कितने एक एंगल बनाता है 45 डिडी का और इसकी height मुझे यह भी नहीं पता है और base भी नहीं पता है तो हम क्या करते हैं कि इसको x ले लेते हैं और इसको y ले लेते हैं ठीक है? x y ले लेते हैं और इसके बाद full figure जो है कुछ ऐसा है यह आपका c हुआ, यह a हुआ and यह d हुआ तो यह तो c d तो मैंने y लिया है और ac जो है यह देखिए ac कैसे बनेगा? ab plus bc जो add करके ac बनेगा तो 1.6 और plus और यह वाले पार्ट को हमने क्या माना है x कुछ ऐसा बनेगा figure और इसका जो angle है वो कि देखा है 60 d लेका है अब इसको हम find करते हैं तो पहले चलता है triangle bc d में खिक है तो लिखेंगे triangle bc d में देखा जाए तो मुझे base अगर मैं base find कर दूँ यह वाला इसके बाद मैं यह find कर सकता हूं तो मैं base find करता हूं तो जैसा कि base के लिए p y b क्या होता है 10 10 टीटा में होता है तो 10 45 degree equal to kya होगा p y b p मेरा कितना है bc और b मेरा कितना है c d तो 10 का 1 होता है 10 45 degree दा value bc क्या है आपका x और c d क्या है y cross multiplication करेंगे तो इसके नीचे कुछ नेता 1 तो हम कह सकता है कि x equal to y है मैं ने यह find किया इसके बाद हम चलता है triangle ac d में लिखेंगे triangle ac d में यह फिर क्या है p है b है तो क्या लाएगा 10 तो 10 60 degree equal to kya होगा ac by c d तो 10 60 का value क्या होता है root 3 और ac अगर देखा जाए तो 1.6 plus x है तो 1.6 plus x और by c d क्या है मेरा y है अब मुझे बता यह कि क्या y के जगा पर x ने ले सकते क्योंकि y equal है x के y के जगा पर x लेक सकते क्योंकि दोनों आपस में क्या है equal है अब cross multiplication गुना करते हैं जैसा कि इसको करेंगे तो क्या हो जाएगा root 3 x equal to 1.6 plus x है ना इसके रद क्या हो जा देते हैं और यह plus को इस पर लाते हैं तो minus x equal to क्या हो जाएगा 1.6 अब देखते हैं कि इस दोनों में common क्या आता है common अगर देखा जाए तो x x तो क्या common आएगा तो हमने x को common ले लिया क्या बचा root 3 और minus कुछ नहीं तो 1 equal to क्या हो जाएगा 1.6 तो x equal to ले सकते हैं 1.6 by root 3 minus 1 अब इसका rationalization करते हैं rationalization के लिए sin minus होता है तो क्या करता है plus से multiply कर देते हैं तो into कर देंगे root 3 plus 1 उपर भी और नीचे भी कर देंगे root 3 plus 1 यही rationalization कहलाता है ठीक है तो 1.6 root 3 plus 1 वैसा ही रहेगा और by में देखिए यह a minus b अगर हम a इसको मालने a minus b और a plus b तो a minus b a plus b क्या होत 3 और minus b a square b a square मतलब 1 का square तो 1 ही होगा तो लिखेंगे 1.6 root 3 plus 1 by 2 इसको जब कट कर देंगे तो क्या हो जाएगा 0.8 root 3 plus 1 meter यह इसका क्या है answer I hope यह question आपको समय में आया होगा अगर समय में आया होगा तो दिल से like करें मेरे चैनल का अभी तक सस्क्राइब नहीं किया है तो जब सस्क्राइब करें और bell icon को प्रेस करना ना भूले ताकि नए नए वीडियो आपको तन्त मिले मिलते हैं एक छोटे से देख के बाद तब तक लिए गूड़ नाइट टेक केर और बाई थैंक यू